Hello friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel BS online medicine में, जहां आपको मिलती है दवाइयों के बारे में सही और संपूर्ण जानकारी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे derma kt new cream के बारे में, जो कि दाद, खाज, खुजली, एक्जिमा, स्किन इन्फेक्शन, एलर्जी के लिए बेस्ट दवा है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको इस क्रीम के बारे में संपूर्ण जानकारी चाहिए तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। बात करते हैं derma kt cream के बारे में। इस क्रीम को मैन्युफैक्चर कर रही है मार्क्स फार्मा कंपनी, जो कि बहुत अच्छी कंपनी है। अगर कंपोजिशन की बात करें तो clobetasol propionate 0.05%, tolnaftate 1%, ketoconazole 2%, neomycin sulphate 0.10% जैसे कुछ साल्ट इसके अंदर डाले होते हैं। अगर प्राइस की बात करें तो इसके 15 ग्राम की पैकिंग की कीमत है 77 रुपीज़ और ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप से आसानी से मिल जाएगी। इसके यूजेस के बारे में जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो या अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाएं और साथ ही बेल दबाएं ताकि जो हमारी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों derma kt cream का प्रयोग दाद, खाज, खुजली, एक्जिमा, गुप्तांगों की खुजली, फोड़े फुंसी, स्किन इन्फेक्शन, स्किन एलर्जी, त्वचा की समस्याएं, पिंपल्स जैसी समस्याओं को ठीक करने के लिए बेस्ट दवा है। इसके यूज से यह सभी प्रॉब्लम्स बहुत जल्द ठीक हो जाती है। इनके अलावा फंगल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी इस क्रीम का प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं इस क्रीम को कैसे यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों इस क्रीम को डायरेक्टली प्रॉब्लम्स वाली जगह पे लगाया जाता है। इसको लगाते वक्त स्किन को ज़्यादा रगड़ना नहीं चाहिए। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों वैसे तो इस क्रीम का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं देखा गया, बट फिर भी अगर आपको इस क्रीम का कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत इसका प्रयोग बंद कर दें और अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। सो फ्रेंड्स, जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और Share ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।